ओम शांति। आज 13 अक्टूबर 2021 है। जिस प्रकार से कल बाबा ने हमें तपस्या का अर्थ ये भी बताया था कि हम आत्माएं वृक्ष के ऊपर बैठ कर के सारे वृक्ष को सकाश दें। तपस्या को इसीलिए वृक्ष के नीचे ही दिखाया गया है कि तपस्वी वृक्ष के नीचे बैठ के तपस्या करते हैं। इसी बात को आज बाबा फिर से दोहरा रहे हैं और हमें बता रहे हैं कि किस प्रकार से तपस्या और सेवा ये दोनों हम साथ-साथ कर सकते हैं। तो आइए जानते हैं आज के बाबा के Avyakt Ishare. जैसे पहले पहले नशा रहता था कि हम इस वृक्ष के ऊपर बैठकर सारे वृक्ष को देख रहे हैं, ऐसे अभी भी भिन्न भिन्न प्रकार की सेवा करते हुए तपस्या का बल अपने में भरते रहो, जिससे तपस्या और सेवा दोनों कंबाइंड और एक साथ रहें। स्थिर तपस्या करने के लिए, एकाग्रचित तपस्या करने के लिए हमारा जो आसन है वो भी स्टेबल होना चाहिए। इसलिए बाबा ने कहा आज कि जो भी कर्तव्य हम कर रहे हैं, हमेशा ये नशा रहे कि हम किस स्थान पर रह कर के ये सब सेवाएं कर रहे हैं। स्थान का अर्थ कोई स्थूल स्थान नहीं है। स्थूल स्थान तो हमारा सेवा के अनुसार बदलता ही रहता है, लेकिन जैसे बाबा कहते हैं कि हमेशा ब्राह्मण रूप में हम अपने आप को मधुबनवासी ही समझें। कहीं पर भी जाएं, वो मधुबन का लेबल हमारे साथ में लगा हुआ है। ऐसे ही निराकारी रूप से भी हमारा स्थान वृक्ष की जड़ों में ही है। कहीं भी हम रहें, हमेशा ये हमारे ध्यान पे रहे कि मैं पूर्वज आत्मा हूँ। सर्व आत्माओं का कल्याण करने के निमित्त बाबा ने मुझे चुना है। तो इस आसन को बरकरार रखना, इस स्थान को बरकरार रखना, ये भी हमारी तपस्या है। और इस स्मृति से, इस तपस्या से स्वतः ही हमारे हर कर्तव्य से सर्व आत्माओं को आत्मा का, बाबा का, सर्व का साक्षात्कार होगा। इस ज्ञान को बोलने से नहीं, लेकिन हमारी तपस्या मूर्त से हम इस ज्ञान को प्रत्यक्ष कर सकेंगे, सर्व आत्माओं को सुख दे सकेंगे, उनका कल्याण कर सकेंगे। इसलिए हमारा पुरुषार्थ तपस्या और हमारा कर्तव्य सेवा, ये अलग-अलग नहीं, लेकिन ये एक साथ हम इस विधि से कर सकते हैं। ओम शांति।